Good morning all of you, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल math manch पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको bodmas Rule का क्वेश्चन सॉल्व करने वाला हूँ, ठीक है। और मैं इसका A to Z कॉन्सेप्ट सारा कुछ आपको बताने वाला हूँ, ओके। तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। यदि आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपको bodmas के आपके पास जितने भी क्वेश्चन होंगे तो आप खुद ब खुद उन क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो बस आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए सबसे पहले मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। देखिए जो bodmas का मतलब क्या होता है, देखिए बोर्ड बी का मतलब होता है ब्रैकेट, ओके। ओ का मतलब होता है सवाल में लिखा होता है ऑफ या हिंदी में लिखा होता है का, ठीक है। डी का मतलब हम जानते हैं डिवाइड होता है, एम का मतलब होता है मल्टीप्लाई, ए का मतलब होता है जोड़ और एस का मतलब होता है घटाना, ठीक है। तो ये मतलब होता है bodmas का। देखिए बी, बी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। बी का देखिए यहाँ पर मतलब होता है ब्रैकेट। अब ब्रैकेट हमारे पास चार तरह के होते हैं। एक होता है हमारे पास ऐसा लाइन ब्रैकेट, इसको बोलते हैं रेखा कोष्टक, ठीक है। और एक होता है हमारे पास ऐसा छोटा ब्रैकेट, एक होता हमारे पास इस तरह का मंझला ब्रैकेट, एक होता हमारे पास ऐसा बड़ा ब्रैकेट। इसको बोलते हैं लाइन ब्रैकेट, इसको बोलते हैं स्मॉल ब्रैकेट, इसको बोलते हैं सेमी ब्रैकेट, इसको बोलते हैं लार्ज ब्रैकेट। यदि आप क्वेश्चन में, अब आपके पास सवाल आना चाहिए कि हमारे पास यदि क्वेश्चन में ये सारे ब्रैकेट दिए होंगे तो हम किसको सॉल्व करेंगे पहले, तो हम सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे, फिर हम सेकेंड नंबर पर इसको सॉल्व करेंगे और तीसरे नंबर पर हम इसको सॉल्व करेंगे और सबसे लास्ट में हम इस वाले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं आपको एक एक स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताने वाला हूँ, तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हम क्वेश्चन को एक बार अच्छी तरीके से देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ब्रैकेट दिया है, कौन सा ब्रैकेट, लाइन ब्रैकेट। तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए जहाँ पर रेखा ब्रैकेट है सिर्फ हम उसको सॉल्व करेंगे, बाकी जो दिया उससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आप हमेशा ऐसा ही करोगे। तो आठ में से पाँच जाएंगे, कितना बचेगा, तीन बचेगा। तो इसको हमने सॉल्व कर लिया। इसके बाद देखिए यहाँ पर डिवाइडेड डिवाइड लगा देंगे। देखिए जी क्या मंझला ब्रैकेट है, सबसे पहले हम इस ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, फिर छोटे ब्रैकेट को, फिर हम मंझले ब्रैकेट को। तो इसको तभी आपको हाथ नहीं लगाना है। अब देखिए यहाँ पर छोटा ब्रैकेट है तो चार में से दो घटा लीजिए, कितना बचेगा, दो बचेगा, ठीक है। और यहाँ पर डिवाइड है तो डिवाइड को भी हम छुएंगे। अब इसके बाद देखिए फिर से यहाँ पर एक छोटा ब्रैकेट है तो इसको हम सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व कैसे करते हैं, देखिए एक आपकी जो क्या भिन्न है, इसके नीचे कुछ नहीं है, वन मान लीजिए आप अपने मन से। इसका आप लासा लोगे, सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, तेरह। आप इसका आप लासा लोगे तो तेरह लासा आएगा। चलिए मैंने तेरह लासा ले लिया। एक का भाग तेरह में करेंगे तेरह आएगा, तेरह का गुणा दो में करेंगे तेरह दूनी छब्बीस, फिर तेरह का भाग तेरह में करेंगे एक आएगा, एक का गुणा आठ में करेंगे आठ। इसको ब्रैकेट में बंद कर लीजिए, ठीक है, जिससे आपकी गलती के चांस बिल्कुल कम हो जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, देखिए तीन डिवाइडेड बाई थ्री डिवाइडेड टू डिवाइडेड। अब इन सबको हम आपस में सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए छब्बीस में हम आठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, thirty four divided by three. अब देखिए आपका छोटा ब्रैकेट ख़त्म हो गया। अब हम क्या लगाएंगे, मंझला ब्रैकेट लगा देंगे। ओके, इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, देखिए इसको सॉल्व कर लिया हमने, छोटे ब्रैकेट को सॉल्व कर लिया। अब आता है मंझला ब्रैकेट की बारी, ठीक है, यानी कि सेमी ब्रैकेट को कैसे सॉल्व करते हैं, आइए देख लेते हैं। थ्री डिवाइडेड, यहाँ पर तो बड़ा बड़ा, यहाँ पर तो बड़ा ब्रैकेट लगा है तो हम इसको ऐसे ही लगा देंगे, थ्री डिवाइडेड। देखिए यहाँ पर मंझला ब्रैकेट लगा है तो इसको हम सॉल्व करेंगे। अब देखिए इसके अंदर क्या है, डिवाइड है, इसके अंदर क्या है, डिवाइड है, तो हम डिवाइड को सॉल्व करना जानते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम देखिए एक स्टेप अभी हम इसको मंझला ब्रैकेट लगा लेंगे। यहाँ पर टू लिखा है, टू को लिख देंगे। अब दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यदि हमारे पास डिवाइड होगा ना, उसको हम चेंज कर लेंगे मल्टीप्लाई में, उसको हम चेंज कर लेंगे मल्टीप्लाई में। इसके बाद जो डिवाइड के बाद जो भी नंबर होगा, डिवाइड के बाद जो भी नंबर होगा आपको उसको पलट देना है, ठीक है, उसको आपको रिवर्स यानी कि उल्टा कर देना है। तो जो नीचे लिखा है वो ऊपर भेज दीजिए और जो ऊपर लिखा है उसको नीचे भेज दीजिए। तो तीन हमारा नीचे लिखा है, इसको नीचे ऊपर भेज दीजिए और ऊपर जो लिखा है उसको नीचे लिख दीजिए, बस यही करना है आपको, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए। देखिए इसको आप इससे काट सकते हो, कितने बार कटेगा, सत्रह बार कटेगा। चलिए अगले स्टेप में क्या आ जाएगा हमारे पास, यहाँ पर तीन लिखा है, तीन लिख दीजिए, डिवाइडेड, यहाँ पर कितना है, तीन, भाग का निशान। अब देखिए हमने इसको सॉल्व किया, देखिए यहाँ पर दो से हमने इसको चौंतीस को काट दिया, सत्रह बार कटा, ऊपर कितना है तीन, नीचे कितना है सत्रह, तो इसको लिख लीजिए तीन बटे सत्रह। ओके, हमारा मंझला ब्रैकेट ख़त्म हो चुका है। इसके बाद आप क्या करोगे, इसके बाद आप क्या करोगे, देखिए यहाँ पर थ्री डिवाइडेड, यहाँ पर देखिए फिर से हमने इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लिया। अब आती है बड़े ब्रैकेट की बारी, तो बड़ा ब्रैकेट हमारा जे रहा, इसके अंदर क्या है, डिवाइड है, तो हमने अभी आपको पहले ही बताया है डिवाइड को कैसे सॉल्व करते हैं। इस डिवाइड को चेंज कर लो आप मल्टीप्लाई में। जैसे ही आप इसको मल्टीप्लाई में चेंज करोगे तो यहाँ पर जो नंबर लिखा हुआ है उसको आपको पलट कर रख देना है। फिर से रिपीट करना हूँ, जैसे ही आप डिवाइड को साइन को चेंज करोगे मल्टीप्लाई में तो आपको उसके बाद जो भी नंबर लिखा होगा उसको आपको पलट देना है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, सत्रह बटे तीन। ओके, अगले स्टेप में क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर थ्री डिवाइडेड, एक बार मैं इसको और लिख लेता हूँ, सत्रह को गुणा करेंगे तीन में कितना हो जाएगा, सत्रह तिया इक्यावन और बटे तीन, ठीक है। इसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं। अब देखिए हमारा लास्ट स्टेप क्या होगा, यहाँ पर तीन लिखा है, तीन लिख लेंगे। यहाँ पर देखिए भाग का निशान है, इसको हम चेंज करेंगे मल्टीप्लाई के साइन में, और मैंने आपको दो तीन बार बता चुका हूँ मैं, जब भी यहाँ पर भाग का निशान को हम चेंज करते हैं मल्टीप्लाई में तो जो भी हमारे पास अगला नंबर होता है उसको हम पलट देते हैं। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तीन बटे इक्यावन। अब हम तीन के पहाड़े से इसको काट सकते हैं, कितने बार कटेगा, सत्रह बार कटेगा दोस्तों। कितने बार कटेगा, सत्रह बार। एक बार मैं देख लेता हूँ कहीं आपसे गलती तो नहीं हुई हमसे, एक मिनट रुकिए मैं इसको चेक कर लेता हूँ कहीं इसमें गलती तो नहीं हुई हमसे।
दोस्तों एक गलती हो चुकी है हमारे यहाँ पास। देखिए यहाँ पर सवाल में कितना था, ट्वेंटी सिक्स प्लस एट, नीचे थर्टीन था, तो जब हमने इसको जोड़ा तो चौंतीस, नीचे कितना था दोस्तों तेरह था, इसमें हमने तीन कर दिया यहाँ पर, यहाँ पर थर्टीन है तो यहाँ पर भी थर्टीन होगा और यहाँ पर भी थर्टीन होगा। ओके, then इसके बाद यहाँ पर भी थर्टीन होगा आपका, यहाँ पर भी थर्टीन होगा, तो यहाँ पर भी थर्टीन होगा आपका, ठीक है ना। तो आपका देखिए सॉरी मुझसे गलती हो गई, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अब हमारे पास कितना बचेगा ऊपर, थर्टीन अपॉन सेवेंटीन, यही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। ओके, मैंने थोड़ा ध्यान नहीं दिया यहाँ पर, जो हमारा यहाँ पर तेरह था मैंने उसको तीन लिख दिया था। ओके, बाकी आपका सवाल सही है। मुझे उम्मीद है कि आपने यदि इस वीडियो को पूरा देखा हो तो आपको समझ में आ चुका होगा। यदि आपको अभी भी कहीं डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको एक वीडियो और बनाकर दे दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching.